Hello my dear student, welcome back to my YouTube channel Mathematics Aasaan Hai by Mahendra sir. तो आज के इस वीडियो लेक्चर में हम कंटिन्यू कर रहे हैं सीए फाउंडेशन का बिजनेस मैथमेटिक्स। तो लास्ट वीडियो लेक्चर तक हमने first chapter that is ratio proportion indices and logarithm का हमने लॉगरिथम का टॉपिक का फुल बेसिक कॉन्सेप्ट किया था और हमने लास्ट वीडियो लेक्चर में टेन मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी सॉल्व किया है। तो आज हम कंटिन्यू कर रहे हैं। जितने भी क्वेश्चन मैं सॉल्व कर रहा हूँ मल्टीपल चॉइस के, ये सारे के सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर से मैंने लिया हुआ है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये सेम टाइप का क्वेश्चन आपको सीए फाउंडेशन के एग्जाम में आता है। तो वीडियो लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है, एंड तक वीडियो जरूर देखना। तो चलो स्टार्ट करता हूँ मैं। सो, देखो मैंने यहाँ पे लिखा है question number eleven. Question number eleven है, if log a plus b upon four equal to half into log a plus log b, then what is the value of a plus a upon b plus b upon a। तो आपको यहाँ पर देखो ऑप्शंस दिया हुआ है ट्वेल्व, फोर्टीन, सिक्सटीन, एट है। तो गिवन एक्सप्रेशन को मैं सिंप्लीफाई करूँगा और वहाँ से a upon b plus b upon a का वैल्यू हम फाइंड आउट करेंगे। तो मैं स्टार्ट करता हूँ गिवन थिंग से। देखो हमें क्या दिया है, हमें यहाँ पर दिया है log of a plus b divide by four is equal to half into, देखो ब्रैकेट में है ये log a plus आपको दिया है log b। तो हम यहाँ पर log का लॉ यूज़ करेंगे। तो ये log a plus b upon four as it is रहेगा, कुछ नहीं कर सकते हम लोग। This is equal to half into, देखो log का property log a plus log b, तो एडिशन रहेगा तो वो मल्टीप्लिकेशन में कन्वर्ट हो जाता है। तो ये हो जाएगा आपका हाफ इंटू लॉग ऑफ क्या आएगा, ए बी हो जाएगा। फर्दर सिंप्लीफाई होगा log of a plus b divide by four is equal to half, देखो हाफ लॉग के पहले आकर के मल्टीप्लाइड है तो अगेन हम यहाँ पे लॉ ऑफ एक्सपोनेंट यूज़ करेंगे। तो ये हो जाएगा देखो लॉग ए बी, हाँ हम यहाँ पे लिखेंगे ए बी और ये पूरे का पावर क्या हो जाएगा आपका हाफ हो जाएगा। यहाँ तक आपको समझा रहेगा। अभी आपको पता है कि देखो लेफ्ट साइड में भी लॉग है और राइट हैंड साइड में भी लॉग है, तो जब दोनों साइड में लॉग रहेगा तो लॉग लॉग कंपेयर हो जाएगा। तो हमें यहाँ से क्या बचेगा, आपको मिलेगा यहाँ से देखो a plus b divide by four is equal to a b raise to half, हाँ a b whole raise to half बचेगा। So this I can write a plus b divide by four equal to a b पूरे का पावर हाफ है तो हम इसे देखो अंडर रूट ए बी भी लिख सकते हैं, ठीक है।
एक्चुअली हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए a upon b plus b upon a का वैल्यू। थोड़ा सा और मॉडिफाई करोगे तो आपको सोल्यूशन मिल जाएगा। तो मैं क्या करता हूँ, ये रूट ए बी को रिमूव करने के लिए, यानी कि स्क्वायर रूट को रिमूव करने के लिए, अंडर रूट ए बी को रिमूव करने के लिए हम स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड करेंगे। तो मैं देखो यहाँ पे लिख देता हूँ स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड, हाँ स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड, ठीक है। तो ये हो जाएगा देखो आपका a plus b divide by four का होल स्क्वायर हो जाएगा, this is equal to under root a b का होल स्क्वायर हो जाएगा। तो ये a plus b the whole square है, तो हम एक्सपांड करेंगे। फॉर्मूला आपको पता है a plus b the whole square, a square plus b square plus two a b. तो ये हो जाएगा देखो आपका a square plus b square plus two a b हो जाएगा, आइडेंटिटी हो गया ये। फोर का स्क्वायर करना होगा तो सिक्सटीन हो जाएगा, this is equal to root a b का स्क्वायर करोगे तो आपका रूट चला जाएगा, सिर्फ यहाँ पे ए बी बचेगा। क्रॉस मल्टीप्लाई करता हूँ मैं तो ये हो जाएगा a square plus b square plus two a b is equal to, cross multiply करोगे तो यहाँ पर देखो आपको मिलेगा सिक्सटीन ए बी मिलेगा। So this I can write a square plus b square is equal to sixteen a b है और ये टू ए बी वहाँ पर जाकर सब्ट्रैक्ट हो जाएगा तो कितना बचेगा, ये देखो आपका फोर्टीन ए बी बचेगा। यहाँ तक तो आपको क्लियर हुआ रहेगा। हमें फाइंड आउट क्या करना है, a upon b plus b upon a का वैल्यू फाइंड आउट करना है। तो a upon b plus b upon a हमें यहाँ पे लाना है एक्सप्रेशन में। तो मैं यहाँ पे बोथ साइड ए बी से डिवाइड कर दूंगा, तो ये देखो क्या हो जाएगा आपका a square upon a b हो जाएगा, प्लस देखो आपका ये b square upon a b हो जाएगा is equal to this is fourteen a b upon a b, ठीक है। तो जस्ट हमने क्या किया, बोथ साइड ए बी से डिवाइड किया, so this a b this a b cancel हो गया। यहाँ से देखो आपका ए जाएगा, ए स्क्वायर जाएगा, बी जाएगा, बी स्क्वायर जाएगा, तो क्या बच रहा है देखो अल्टीमेटली यहाँ पर, यहाँ पर आपको बच रहा है ए अपॉन बी प्लस यहाँ पे बी अपॉन ए बच रहा है और यहाँ पे फोर्टीन बच रहा है। क्वेश्चन क्या पूछा था, what is the value of a upon b plus b upon a. तो value of a upon b plus b upon a कितना आएगा, fourteen. That means option B correct है। बहुत ही आसान सा सम था, हमने इसे सॉल्व कर दिया। उसी क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखो आपको पूछ रहा है, क्वेश्चन है log m plus n is equal to log m plus log n दिया है, then what is m equal to. तो m equal to आपको ये आउट ऑफ फोर एक्सप्रेशन, उसमें से कौन सा एक्सप्रेशन आएगा वो आपको सेलेक्ट करना है। मैं स्टार्ट करता हूँ। देखो यहाँ पे गिवन थिंग से हमें क्या दिया हुआ है, log of यहाँ पर m plus N है, this is equal to हमें दिया है log m plus देखो यहाँ पर आपको लिखा है log n। तो हम यहाँ पे log का प्रॉपर्टी यूज़ करेंगे। सो लेफ्ट हैंड साइड तो कुछ नहीं कर सकते हो, log m plus n as it is रहेगा। Right hand side log m plus log n, तो हम यहाँ पर लॉ ऑफ प्रोडक्ट यूज़ कर सकते हैं। तो ये हो जाएगा log common हो जाएगा, एडिशन का मालूम है आपको मल्टीप्लिकेशन में कन्वर्ट हो जाता है m into N.
अब बोथ साइड देखो आपको इक्वेशन में लॉग दिया है तो हम कंपेयर करेंगे। जैसे आपको पता है अगर log x equal to log y रहेगा तो x equal to y होता है। तो यहाँ पे log m plus N है तो हम कंपेयर करेंगे तो ये हो जाएगा m plus n is equal to हो जाएगा m into N. हमें देखो m का वैल्यू चाहिए और जो आपको एक्सप्रेशन दिया है उसमें कहीं पर m नहीं है, n के फॉर्म में दिया हुआ है। That means मैं क्या करता हूँ, देखो ये n को यहाँ पर रखता हूँ और यहाँ पर आपको m into N already दिया है। ये प्लस m को वहाँ पे शिफ्ट करूँगा तो क्या हो जाएगा, माइनस m हो जाएगा। So this n is equal to, हम m common ले लेंगे तो क्या बच रहा है आपका, देखो यहाँ पे n minus one बच रहा है। हमें m का वैल्यू चाहिए तो ये देखो n upon ये यहाँ पर आकर के डिवाइड हो जाएगा and this is equal to m। तो m का एक्सप्रेशन क्या मिला, m equal to n upon n minus one. देखो n upon n minus one that is option A आपका करेक्ट है। बहुत ही आसान सा सम था, हमने सॉल्व कर दिया इसे। Now see question number thirteen देखो आपको दिया है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है लॉग बेस फोर है एक्स स्क्वायर प्लस एक्स है माइनस लॉग बेस फोर है एक्स प्लस वन है इक्वल टू टू दिया है। तो लेफ्ट हैंड साइड में देखो दो टर्म आपको लॉग का दिया है और दोनों टर्म का देखो बेस सेम है, फोर फोर बेस सेम है। और आपको पता है जब बेस सेम रहेगा तो हम लॉग का प्रॉपर्टी अप्लाई कर सकते हैं। तो एक्चुअली ये जो एक्सप्रेशन दिया है log of a minus log of b के फॉर्म में है और आपको पता है जब सब्ट्रैक्शन होता है तो लॉग कॉमन लेते हैं और जो टर्म्स है वो डिवीजन में कन्वर्ट हो जाता है। तो हम यहाँ पे फॉर्मूला यूज़ करेंगे, यानी कि प्रॉपर्टी यूज़ करेंगे लॉग का। Log a minus log b is log a upon b होता है। तो ये देखो हो जाएगा आपका log to the base four common हो जाएगा और ये डिवाइड हो जाएगा आपका x square plus x divide by x plus one और ये इक्वल टू टू। तो यहाँ तक आपको समझा रहेगा हमने क्या किया, जस्ट हमने लॉग का यहाँ पे लॉ यूज़ किया हुआ है। अब इसके बाद तो बहुत इजी है, ये देखो लॉग के फॉर्म में है तो लॉग के फॉर्म में रहेगा तो हम उसे इंडेक्स के फॉर्म में लिख सकते हैं, सिंपल है। आपको क्या करना है, लॉग के बाद जो भी टर्म है वो टर्म आपको पहले लिखना है, x square plus x divide by x plus one is equal to, उसके बाद जो लॉग का बेस दिया है वो इक्वल के बाद बेस लिखोगे और क्वेश्चन में इक्वल के बाद जो नंबर है ना वो यहाँ पे पावर में चला जाता है। तो ये एक्चुअली हमने यहाँ पे लॉगरिथम का डेफिनेशन यूज़ किया है, लॉग के फॉर्म में है तो हम उसे इंडेक्स फॉर्म में लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से क्या मिलेगा देखो आपको x square plus x divide by x plus one equal to four का स्क्वायर किया सिक्सटीन, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, देखते हैं क्या आता है। तो ये हो जाएगा x square plus x is equal to sixteen into x plus one, cross multiply कर रहे हैं तो ये हो जाएगा सिक्सटीन एक्स प्लस देखो यहाँ पर सिक्सटीन हो जाएगा। तो यहाँ से हमें मिलेगा x square plus x, sixteen x को शिफ्ट करो तो माइनस सिक्सटीन एक्स और this is equal to sixteen है।
तो ये हो जाएगा आपका देखो x square plus x minus sixteen x, तो कितना हो जाएगा माइनस फिफ्टीन एक्स हो जाएगा, और ये सिक्सटीन को यहाँ पे ले लो तो माइनस सिक्सटीन इक्वल जीरो। तो यहाँ पर एक्चुअली हमें एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन मिल रहा है एक्स के फॉर्म में। अब ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन को आप फैक्टराइज कर सकते हो या फार्मूला मेथड से भी सॉल्व कर सकते हो। तो हम इसका फैक्टर बनाएंगे। देखो फैक्टर बनाना ईजी है, यहाँ पे माइनस फिफ्टीन एक्स दिया है, माइनस सिक्सटीन दिया है, तो मैं इसे देखो लिख सकता हूँ एक्स स्क्वायर, मैं लिख सकता हूँ माइनस सिक्सटीन एक्स, फिर यहाँ पे लिख सकता हूँ मैं प्लस एक्स लिख सकता हूँ, और ये minus sixteen equal to zero रहेगा। आपको समझा रहेगा क्योंकि minus sixteen x plus one x तो आपको वो देगा minus fifteen x, and minus sixteen into one करोगे तो मल्टीप्लाई करके माइनस सिक्सटीन आ रहा है। अब मैं कॉमन ले लूँगा फर्स्ट टू टर्म में और लास्ट टू टर्म में हम कॉमन लेंगे। तो फर्स्ट टू टर्म में कॉमन क्या आ रहा है देखो x common आ रहा है तो क्या बचेगा आपका x minus sixteen, and last two term में प्लस वन कॉमन आ रहा है तो क्या बचेगा x minus sixteen is equal to zero. तो ये हो जाएगा x minus sixteen one factor आएगा, सेकेंड फैक्टर आएगा x plus one equal to zero. That means we can write x minus sixteen equal to zero और x plus one equal to zero. तो यहाँ से आपको x का दो वैल्यू मिलेगा सिक्सटीन और x equal to minus one मिलेगा। तो x का वैल्यू सिक्सटीन हो गया और यहाँ पे x का वैल्यू माइनस वन हो गया। तो आपको पता है नेगेटिव नंबर का लॉग एग्जिस्ट नहीं होता है, तो हम लॉगरिथमिक तो हम लॉग में ऑलवेज x positive value लेंगे। तो x का वैल्यू कितना आएगा सिक्सटीन आएगा। That means आपका ऑप्शन कौन सा करेक्ट है, देखो यहाँ पे ऑप्शन अगर आप चेक करोगे तो आपका ऑप्शन ए करेक्ट है। तो बहुत ही आसान था, हमने सॉल्व कर दिया इसे। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखो आपको दिया है, क्वेश्चन है फाइंड the value of, ठीक है, हमें यहाँ पे लिखा है log under root twenty five to the base ten है minus log two raise to three to the base ten है plus log four square to the base ten है, और तीनों भी टर्म्स को देखो ब्रैकेट दिया है, बाद में होल पावर एक्स लिखा हुआ है। तो अब अगर आप ईच टर्म को ऑब्जर्व करोगे देखो सबका बेस जो है ना लॉग का सेम है, that means हम यहाँ पे प्रॉपर्टी यूज़ कर सकते हैं। तो पहले मैं सिंप्लीफाई कर लेता हूँ ब्रैकेट के अंदर के टर्म्स को। तो ये हो जाएगा देखो आपका लॉग है रूट ट्वेंटी फाइव है, रूट ट्वेंटी फाइव आपको पता है रूट ट्वेंटी फाइव का वैल्यू फाइव होता है, ये बेस टेन रहेगा माइनस यहाँ पर देखो लॉग है टू का पावर थ्री करोगे तो आपको एट मिल जाएगा, और यहाँ पर देखो बेस टेन है प्लस ये हो जाएगा लॉग ऑफ बेस टेन है, फोर का स्क्वायर किया तो सिक्सटीन आएगा, whole raise to x as it is रहेगा। हम लॉग का प्रॉपर्टी यूज़ कर सकते हैं ब्रैकेट में, सबका बेस सेम दिया हुआ है। तो मैं पहले क्या करता हूँ देखो यहाँ पे log five to the base ten minus log eight to the base ten. तो ये फर्स्ट टू टर्म में मैं जब प्रॉपर्टी यूज़ करूँगा तो क्या हो जाएगा, डिवीजन हो जाएगा ना, log to the base ten और ये डिवाइड हो जाएगा फाइव अपॉन एट हो जाएगा, ठीक है। फिर ये जो लास्ट का टर्म है ऐसे लिखता हूँ log sixteen to the base ten, पूरे का पावर आपका x रहेगा। फर्दर हम सिंप्लीफाई करते जाएंगे तो ये देखो हो जाएगा log to the base ten, अब ये log of anything plus log of anything, तो यहाँ पे बेस सेम है तो अगेन हम यहाँ पे प्रॉपर्टी यूज़ करेंगे, उसे हम बोलते हैं लॉ ऑफ प्रोडक्ट। तो log to the base ten common रहेगा और ये मल्टीप्लिकेशन में हो जाएगा five upon eight multiplied by क्या आएगा, सिक्सटीन आएगा और होल रेज टू आपका x रहेगा। सो, देखते हैं फर्दर क्या आता है simplification. This is equal to bracket log to the base ten. Now see sixteen eight से डिवाइड होगा तो एट वन ज़ा एट टू ज़ा सिक्सटीन हो जाएगा, फाइव टू ज़ा टेन हो जाएगा, तो log ten to the base ten आ रहा है, होल पावर देखो आपको x मिल रहा है। और आपको ये प्रॉपर्टी भी पता है, log of any number to the same base, log of a number with same base क्या आएगा, आंसर वन आता है। तो log ten to the base ten का वैल्यू कितना आएगा, वन, और वन का पावर x। तो वन का पावर आप कुछ भी करो, वन का पावर x करो, y करो, ज़ीरो करो, कुछ भी करो, आंसर आपको वन ही आने वाला है। तो इसका आंसर क्या आएगा, ऑप्शन सी देखो आपका करेक्ट है। तो क्वेश्चन बहुत ईजी था, हमने सॉल्व कर दिया इसे। Now see question number fifteen देखो आपको पूछ रहा है, यहाँ पर लिखा है if log b to the base a plus log c to the base a equal to zero दिया है, then आपको out of this four option एक ऑप्शन आपका राइट रहेगा। तो मैं गिवन थिंग से स्टार्ट करता हूँ, उसको सिंप्लीफाई करता हूँ, then आपको समझेगा कि क्या ऑप्शन आएगा, ठीक है। तो हमें देखो यहाँ पे क्या दिया हुआ है, हमें दिया है log b to the base a plus, हमें यहाँ पे लिखा हुआ है log c to the base a equal to zero लिखा हुआ है। तो लेफ्ट हैंड साइड में देखो दो टर्म आपको दिया है लॉगरिथम का, और दोनों भी टर्म का बेस देखो सेम है ए, और आपको पता होना चाहिए कि जब बेस सेम होता है तो हम जो लॉगरिथम का लॉ है उसे अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं लॉ अप्लाई करता हूँ, एडिशन है तो मल्टीप्लिकेशन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो देखो log to the base a common हो जाएगा और ये मल्टीप्लिकेशन यानी कि b c is equal to क्या हो जाएगा, this is equal to zero हो जाएगा। तो ये लॉग के फॉर्म में है, हम इसे इंडेक्स के फॉर्म में लिख सकते हैं। बहुत ईजी है, डेफिनेशन ऑफ लॉगरिथम आपको यूज़ करना है। ये जो बी सी दिया है, लॉग के बाद जो भी नंबर रहेगा वो नंबर आपको पहले लिखना है is equal to, उसके बाद देखो लॉग का जो बेस रहेगा वो इक्वल टू के बाद वो बेस लिखोगे, और ये इक्वल टू के बाद क्वेश्चन में जो भी नंबर दिया है इसके पावर में चला जाता है। तो ये एक्चुअली हो जाएगा B C equal to a raise to zero. आपको पता है anything raise to zero is one होता है, तो ये वन हो जाएगा। तो यहाँ से आप क्या लिख सकते हो, यहाँ से आपको b equal to मिल सकता है वन अपॉन सी, या फिर आप लिख सकते हो c equal to one upon b भी लिख सकते हो। That means A, that means B and C are reciprocal of each other. तो B and C are reciprocal of each other, option D correct है। बहुत ही आसान था, हमने सॉल्व कर दिया इसे।
Now see question number sixteen देखो आपको दिया है, क्वेश्चन है the value of expression हाँ two log x plus two log x square plus two log x cube plus plus up to n term है। तो हमें इस एक्सप्रेशन का वैल्यू निकालना है और आपको ये ऑप्शंस दिया हुआ है फोर, ठीक है। तो मैं गिवन एक्सप्रेशन को लेके सॉल्व करता हूँ। देखो हमें क्या दिया है, सिंस टू टाइम्स हमें दिया है log x plus two times हमें दिया है लॉग एक्स स्क्वायर प्लस देखो टू टाइम्स हमने हमें दिया है log x cube plus plus up to n terms है वो, ठीक है। तो ईच टर्म में अगर आप ऑब्जर्व करोगे तो हम टू को कॉमन ले सकते हैं। तो देखो मैं टू को कॉमन ले रहा हूँ तो क्या बचेगा यहाँ पे आपको लॉग एक्स बचेगा प्लस यहाँ पर देखो आपका बच रहा है लॉग एक्स स्क्वायर प्लस यहाँ पर हमें बच रहा है log x cube plus plus up to n terms है, ठीक है। So this is two into क्या हो जाएगा अभी देखो ये two into log x as it is मैं लिखता हूँ यहाँ पर देखो लॉग एक्स ऐसे ही रहेगा प्लस देखो लॉग एक्स स्क्वायर है तो प्रॉपर्टी यूज होगा, तो ये टू लॉग के पहले आकर के मल्टीप्लाइड हो जाएगा प्लस थ्री अगेन यहाँ पे लॉग के पहले आकर के मल्टीप्लाइड हो जाएगा three log x plus plus up to n terms, ठीक है। So this is equal to two into each term में अगेन देखो हमें यहाँ पे कुछ कॉमन आ रहा है log x plus two log x plus three log x plus plus up to like that. तो हम ईच टर्म से अगेन यहाँ पे लॉग एक्स कॉमन ले सकते हैं। तो मैं देखो लॉग एक्स कॉमन लूँगा तो ब्रैकेट में क्या बचेगा, यहाँ पे कुछ भी नहीं मतलब वन बचेगा, यहाँ पर टू बचेगा, यहाँ पर थ्री बचेगा, plus plus up to n terms हम लिखते हैं तो प्लस प्लस अप टू कितना हो जाएगा, एन टर्म्स हो जाएगा, ठीक है, this way. So this is equal to two into देखो यहाँ पे लॉग एक्स। अब आपको ये पता है सीक्वेंस एंड सीरीज में चैप्टर में ये है one plus two plus three plus plus up to n, मतलब कि ये sum of first n natural number है। One plus two plus three plus plus up to n means it is a sum of first n natural number and sum of first n natural number का फॉर्मूला होता है, फॉर्मूला यहाँ पे लिख देता हूँ, इसका फॉर्मूला होता है n n plus one divide by two, ये फॉर्मूला होता है। ध्यान में रखो one plus two plus three plus plus up to n रहेगा तो आपको फॉर्मूला लिखना है direct n into n plus one divide by two. तो ये देखो टू और ये टू आपका कैंसिल हो गया, तो हमें क्या मिलेगा यहाँ से, तो हमें एक्चुअली फाइनल आंसर मिल जाएगा। देखो n into n plus one into log x, just मैंने रीअरेंज कर दिया, n into n plus one को पहले लिखा फिर इंटू लॉग एक्स लिख दिया। तो ऑप्शन अगर आप चेक करोगे तो ऑप्शन बी देखो करेक्ट है, n n plus one into log x, तो ऑप्शन बी आपका राइट है। बहुत ही आसान था, हमने सॉल्व कर दिया इसे। Now see question number seventeen देखो आपको दिया है, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है solve log x minus three. देखो Now see question number seventeen देखो आपको दिया है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है solve log x to the base ten minus three upon two, फिर लिखा है plus eleven minus log x to the base ten upon three equal to two दिया है। तो इसे सॉल्व करना है मतलब आपको x का वैल्यू फाइंड आउट करना है और ऑप्शन आपको दिया है देखो यहाँ पे ten raise to minus one, ten raise to two, फिर टेन है, फिर टेन रेस टू थ्री, ये आपको ऑप्शंस दिया हुआ है। देखो लेफ्ट हैंड साइड में दो टर्म आपको दिया है लॉग का, तो मैं क्या करता हूँ लॉग का प्रॉपर्टी तो यूज़ नहीं होगा यहाँ पे डायरेक्ट, क्योंकि देखो लॉग एक्स माइनस थ्री है, फिर ये यहाँ पे लॉग एक्स है माइनस यहाँ पर देखो आपको इलेवन दिया हुआ है, तो लॉग का प्रॉपर्टी डायरेक्ट यूज़ नहीं होगा। मैं क्या करता हूँ दोनों भी टर्म्स को मैं क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेता हूँ, एल सी एम लेता हूँ क्रॉस मल्टीप्लाई करके। तो ये देखो क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो जाएगा थ्री इंटू, मतलब ये थ्री जो है दोनों टर्म से मल्टीप्लाई होगा न्यूमरेटर के, तो ये हो जाएगा थ्री इंटू देखो log x to the base ten minus, फिर देखो ये थ्री इंटू थ्री तो ये नाइन हो जाएगा, फिर बीच में प्लस है तो प्लस लिख दिया हमने। अब ये टू से न्यूमरेटर को मल्टीप्लाई कर दो, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर रहे हैं हम लोग, तो two into eleven twenty two हो जाएगा। सो देखो two into eleven twenty two हो गया, then minus है यहाँ पे टू इंटू लॉग एक्स, तो लिखेंगे two into log x to the base ten लिखेंगे, और टोटल डिवाइड बाय देखो थ्री इंटू टू सिक्स हो जाएगा। तो ये जो अपॉन सिक्स मिलेगा वो राइट हैंड साइड में जाएगा तो टू से इंटू होकर के ट्वेल्व हो जाएगा। तो मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। आप देखते कितना आता है, तो ये हो जाएगा आपका देखो three log x to the base ten और ये minus two log x to the base ten है, ठीक है। फिर ये प्लस ट्वेंटी टू और ये माइनस नाइन है, minus nine plus twenty two यानी कि ट्वेंटी टू माइनस नाइन करोगे तो आपको यहाँ से क्या मिलेगा, प्लस थर्टीन मिलेगा, इक्वल टू ट्वेल्व हो जाएगा। अब देखो लेफ्ट हैंड साइड में ये जो आपको टर्म दिया हुआ है, हम यहाँ पे प्रॉपर्टी यूज़ कर सकते हैं लॉग का, ठीक है। ये three log x to the base ten है minus two log x to the base ten है, तो मैं यहाँ से ना देखो three log x to the base ten को कॉमन ले सकता हूँ दोनों टर्म्स में, तो क्या बचेगा आपका थ्री माइनस टू बचेगा is equal to ये ट्वेल्व है और ये प्लस थर्टीन है, तो प्लस थर्टीन को मैं राइट हैंड साइड में शिफ्ट कर दूंगा, तो देखो ट्वेल्व माइनस थर्टीन हो जाएगा ये। सो ये हो जाएगा आपका log x to the base ten, three minus two one हो जाएगा, और वन को log x to the base ten से मल्टीप्लाई किया तो कोई इफेक्ट नहीं होगा, तो अल्टीमेटली हमें log x to the base ten मिल रहा है is equal to twelve minus thirteen करोगे तो माइनस वन मिलेगा। अब ये लॉग के फॉर्म में है, लॉगरिथम का डेफिनेशन यूज़ करके हम लॉग के फॉर्म को इंडेक्स के फॉर्म यानी कि एक्सपोनेंशियल फॉर्म में लिख सकते हैं। बहुत आसान है, लॉग के बाद का जो भी रहेगा टर्म नंबर जो भी रहेगा उसको आपको ऐसे लिखना है, this is equal to log का बेस कितना है टेन है, तो राइट हैंड साइड में बेस टेन रहेगा और इक्वल टू के बाद जो भी नंबर है ना ये इसके पावर में आ जाता है। तो आपको x का वैल्यू कितना मिल गया, ten raise to minus one. Question क्या बोला था, solve the following. Solve the following का मतलब होता है find the value of x. तो x का वैल्यू कितना मिला, ten raise to minus one. तो आपको ऑप्शन कौन सा राइट है, ऑप्शन ए आपका करेक्ट है। बहुत ही आसान था, हमने सॉल्व कर दिया इसे।
Now see question number eighteen देखो आपको दिया। क्वेश्चन नंबर एटीन है if n equal to m factorial where m is a positive integer greater than two दिया हुआ है। That means m का जो वैल्यू होगा वो मोर देन टू आएगा, पॉजिटिव इंटीजर आएगा, ठीक है। Then आपको ये पूरे टर्म का वैल्यू फाइंड आउट करना है। देखो one upon log n to the base two plus one upon log n to the base three plus one upon log n to the base four plus plus up to one upon log n to the base m दिया है। बहुत आसान है इसे सॉल्व करना। तो जो गिवन थिंग्स का वैल्यू फाइंड आउट करना है उसे मैं सिंप्लीफाई करूंगा एक्सप्रेशन को, ठीक है। अब अगर आप ठीक से ऑब्जर्व करोगे तो देखो यहाँ पे log n यानी कि यहाँ पे n है, यहाँ पर भी n है, यहाँ पर भी n है, यहाँ पर भी n है, बट हर एक का बेस डिफरेंट है। तो बेस को सेम करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे change of base law use करेंगे, because जब तक लॉग का बेस सेम नहीं होगा हम उसमें कोई भी लॉ अप्लाई नहीं कर सकते। तो चेंज ऑफ बेस लॉ जब आप यूज़ करोगे ना तो ये देखो रेसिप्रोकल आपका निकल जाता है। मैंने सब दिया हुआ है, जो मैंने बेसिक कॉन्सेप्ट के ऊपर लेक्चर लिया था लॉगरिथम का, वेरी फर्स्ट लेक्चर जो मैंने लिया था उसमें मैंने आपको पूरा बेसिक कॉन्सेप्ट दिया हुआ है। तो अगर वो वीडियो आपने बेसिक कॉन्सेप्ट वाला नहीं देखा होगा तो प्लेलिस्ट में वीडियो अवेलेबल है, आप जा कर के वहाँ से देख सकते हो। Because जब तक आपको एंटायर फॉर्मूले और पूरा बेसिक कॉन्सेप्ट नहीं आएगा किसी भी चैप्टर का, किसी भी टॉपिक का, तब तक आप उसका सॉल्यूशन फाइंड आउट नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो one upon log n to the base two, तो ये रेसिप्रोकल है, हम change of base law use करेंगे तो ये हो जाएगा देखो आपका लॉग, ये इंटरचेंज हो जाएगा, यानी कि ये log two to the base n हो जाएगा। तो जब आपका वन अपॉन निकलेगा तो ये इंटरचेंज हो जाता है, तो log two to the base n हो जाएगा। एग्जैक्टली सेम वे हम रिमेनिंग टर्म्स को भी लिखेंगे। देखो प्लस ये हो जाएगा आपका log three to the base n हो जाएगा, प्लस देखो यहाँ पे log four to the base n हो जाएगा, प्लस प्लस अप टू यहाँ पे क्या आएगा log m to the base n हो जाएगा। तो हमने यहाँ पे सिंपली लॉगरिथम का change of base law use किया है। So this is equal to, अब देखो इससे क्या बेनिफिट होगा, ईच टर्म का देखो बेस सेम हो गया, तो जब ईच टर्म का बेस सेम हो गया तो हम यहाँ पे लॉग का प्रॉपर्टी अप्लाई कर सकते हैं। एडिशन रहेगा तो मल्टीप्लाई हो जाता है, तो ये हो जाएगा आपका log base n, log to the base n common हो जाएगा और ये मल्टीप्लाई हो जाएगा two into three into four into क्या आएगा up to dot dot into m आएगा। यहाँ तक आपको समझा रहेगा। So this is equal to ये हो गया आपका log to the base n, two into लिखा है ना, तो मैं यहाँ पे वन भी लिख सकता हूँ ना, one into two into three into four into dot dot up to into m, because वन से अगर आप मल्टीप्लाई करोगे तो कोई इफेक्ट नहीं होगा यहाँ पे टर्म्स के ऊपर, तो मैंने वन यहाँ पे एक्स्ट्रा ले लिया, one into, so this is equal to क्या हो जाएगा, देखो आपका log to the base n हो जाएगा। जो आपका स्टैटिस्टिक्स पार्ट है उसमें परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन का टॉपिक है, तो परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन में रूल है one into two into three into four into up to m रहेगा, उसे हम लिखते हैं एम फैक्टोरियल। हाँ, इसे हम लिखते हैं एम, इसको बोलते हैं फैक्टोरियल, ठीक है, this is m factorial. तो ऑलवेज रिमेंबर ये परमुटेशन कॉम्बिनेशन में आपको मिलेगा ये topic, one into two into three into four up to into m रहेगा, तो लास्ट का टर्म लिखना है और फिर आपको ये फैक्टोरियल का साइन लगा देना है, इसे हम बोलते हैं factorial. Now this is equal to क्या हो जाएगा, देखो आपका ये log to the base n हो जाएगा। क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, क्वेश्चन में हमें देखिए लिखा हुआ है, क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, क्वेश्चन में देखो लिखा हुआ है एम फैक्टोरियल इक्वल टू क्या दिया है एन, तो ये एम फैक्टोरियल को मैं एन सब्स्टिट्यूट कर दूंगा from the given question, n हो जाएगा। और आपको पता है log of any number to the same base answer one होता है, तो log n to the base n answer क्या मिलेगा आपको, वन मिलेगा। That means कौन सा ऑप्शन राइट है, ऑप्शन ए हमारा करेक्ट है। बहुत ही आसान था, हमने सॉल्व कर दिया इसे। Now see question number nineteen देखो आपको दिया है, क्वेश्चन है if log x to the base two plus log x to the base four equal to हमें दिया है six, then question is what is the value of x। तो गिवन एक्सप्रेशन को हम लेकर के सॉल्व करेंगे, तो हमें देखो यहाँ पर दिया है log x to the base two plus लिखा हुआ है log x to the base four equal to six दिया है, ठीक है। अब हम यहाँ पे डायरेक्ट जो है लॉग का प्रॉपर्टी अप्लाई नहीं कर सकते क्योंकि दोनों भी टर्म्स में लॉग का बेस देखो डिफरेंट है, यहाँ पर बेस टू है और यहाँ पे बेस फोर है। बेस अगर सेम होता तो हम यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन का प्रॉपर्टी यूज़ कर सकते थे। तो यहाँ पर हमें क्या करना होगा, change of base law use करना होगा, वहाँ से बेस सेम हो जाएगा। तो चेंज ऑफ बेस लॉ में हम क्या करेंगे, log x to the base two है ना, तो हम इसे लिख सकते हैं log x upon log two। हाँ, प्रॉपर्टी ध्यान में रखो, चेंज ऑफ बेस लॉ है। सेकेंड टर्म भी सेम वैसे ही है, ये हो जाएगा आपका log x upon देखो क्या हो जाएगा, ये log four हो जाएगा और is equal to ये। फर्दर देखो मैं सिंप्लीफाई करता हूँ तो ये हो जाएगा आपका log x upon log two, मैं ऐसे रखता हूँ, प्लस देखो ये ये log x है, ये log four है ना, तो log four को हम log to का स्क्वायर भी लिख सकते हैं ना, because to का स्क्वायर फोर हो जाएगा और इक्वल टू आपको सिक्स दिया हुआ है। So this I can write log x upon log two, ठीक है, और ये देखो प्लस हो गया आपका, यहाँ पर है log x upon two यहाँ पर आ जाएगा बाय यूजिंग प्रॉपर्टी, तो two log two equal to देखो ये सिक्स हो जाएगा। अब मैं यहाँ पे कुछ कॉमन ले सकता हूँ, दोनों भी टर्म्स में ना मुझे देखो log x upon log two log x upon log two common मिल रहा है, तो मैं यहाँ से log x upon log two common लूँगा तो ब्रैकेट में क्या बचेगा, वन प्लस हाफ बचेगा और ये इक्वल टू देखो आपका सिक्स है। फर्दर सिंप्लीफाई करता हूँ, ये देखो log x upon log two को अगेन मैं देखो ऐसे लिख सकता हूँ ना, log x to the base two लिख सकता हूँ, चेंज ऑफ बेस लॉ।
Log x upon log two I can write log x to the base two, और ये ब्रैकेट सिंप्लीफाई करोगे तो क्या मिलेगा आपको, one plus half, cross multiply करेंगे तो आपको थ्री बाय टू मिलेगा and this is equal to six हो जाएगा, ठीक है। So this I can write log x to the base two is equal to six. अब यहाँ पर देखो इंटू थ्री बाई टू है तो राइट साइड में जाएगा तो वो into two by three हो जाएगा this way. तो हमें क्या मिलेगा देखो यहाँ से log x to the base two is equal to, cancel करो थ्री वन ज़ा और ये थ्री टू ज़ा, टू इंटू टू कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। अब ये लॉग के फॉर्म में है, by using definition of logarithm हम इसे इंडेक्स के फॉर्म में लिख सकते हैं। तो x is equal to क्या हो जाएगा देखो टू रेज टू फोर हो जाएगा, रूल तो आपको पता है। तो x is equal to two raise to four, answer कितना आएगा, सिक्सटीन आएगा। तो इसका सॉल्यूशन सिक्सटीन आएगा। देखते हैं कौन सा ऑप्शन करेक्ट है आपका। तो ऑप्शन देखो यहाँ पे ए आपका करेक्ट है। बहुत ही आसान था, हमने सॉल्व कर दिया इसे। नाउ उसी क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखो आपको पूछ रहा है, क्वेश्चन है if log y to the base x is equal to hundred दिया है and log x to the base two equal to ten दिया है, तो वैल्यू ऑफ y आपको पूछ रहा है। तो वन बाय वन जो गिवन इक्वेशन है मैं वहाँ से स्टार्ट करता हूँ। देखो फर्स्ट इक्वेशन हमें क्या दिया है, log y to the base x equal to hundred दिया है ना। तो यहाँ पर हम change of base law use कर सकते हैं। मैं इसे लिख सकता हूँ देखो log y upon में इसे लिख सकता हूँ log x equal to hundred, equation number one दे देता हूँ मैं। आफ्टर that अब सेकेंड थिंग हमें क्या दिया है, सेम वे सेंस हमें यहाँ पे दिया है log x to the base two is equal to कितना दिया है, टेन दिया है। तो यहाँ पर भी change of base law use करो तो log x upon क्या हो जाएगा, log two is equal to ten हो जाएगा। मैं इसे दे देता हूँ इक्वेशन नंबर टू। अब हम क्या करते हैं ना, इक्वेशन वन एंड टू को मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो मैं देखो यहाँ पे लिखता हूँ मल्टीप्लाई, हाँ तो I will write here multiply equation one and two. अब मैं मल्टीप्लाई क्यों कर रहा हूँ, अगर मैं मल्टीप्लाई करूँगा ना तो ये देखो जो log x है और ये log x आपका कैंसिल हो जाएगा, तो ईजिली आंसर आपको मिल जाएगा y का, ठीक है। तो मल्टीप्लाई करोगे देखो क्या हो जाएगा आपका, लेफ्ट हैंड साइड है log y upon log x multiplied with left hand side of equation number two, तो ये है log x upon क्या है log two is equal to hundred multiplied by ten, तो ये कितना हो जाएगा आपका देखो वन थाउजेंड हो जाएगा। अब ये log x log x आपका कैंसिल हो गया, तो हमें क्या बच रहा है यहाँ पर देखो log y upon log two is equal to one thousand है। अब हम यहाँ से change of base law use कर सकते हैं। So this I can write log y to the base two लिख दोगे आप, and this is equal to one thousand.
Logarithmic form में है, by using definition of logarithm हम इसे exponential that is index form में लिखेंगे। तो लॉग के बाद जो टर्म है वैसे लिखो y, उसके बाद इक्वल टू, इक्वल टू के बाद लॉग का जो बेस रहता है ये बेस आएगा और इसके बाद जो टर्म दिया है ना वो पावर में चला जाता है, तो two raise to one thousand answer आएगा। तो y equal to क्या मिलेगा, two raise to one thousand. तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, two raise to one thousand, आपका ऑप्शन डी देखो यहाँ पर, sorry two raise to one thousand y का वैल्यू आएगा। That means आपका जो ऑप्शन सी है वो करेक्ट है। ये भी बहुत आसान था, हमने सॉल्व कर दिया इसे। So my dear student, through this video lecture हमने लॉगरिथम टॉपिक का multiple choice question question number eleven से लेकर के ट्वेंटी तक सॉल्व कर दिया है। इसके पहले के वीडियो लेक्चर में हमने क्वेश्चन नंबर वन से लेकर के टेन तक सॉल्व किया था। और मैं जितने भी क्वेश्चन आपको सॉल्व करके दे रहा हूँ मल्टीपल चॉइस का, ईच एंड एवरी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, because similar type के क्वेश्चन आपके सीए फाउंडेशन एग्जाम में भी आते हैं। और जो भी क्वेश्चन मैं यहाँ पे सॉल्व कर रहा हूँ ये सब प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर हैं। स्टार्टिंग फ्रॉम टू थाउजेंड टू से लेकर के टू थाउजेंड नाइनटीन तक के क्वेश्चन पेपर में जितने भी क्वेश्चन आए हुए हैं सब मैं आपको सॉल्व करके देने वाला हूँ। सो I hope आज का ये वीडियो लेक्चर आपको अंडरस्टैंड हुआ रहेगा। वीडियो अच्छा लगा होगा, इसे लाइक ज़रूर करना, मैक्सिमम स्टूडेंट्स को शेयर कर देना। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना। तो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट होगा, उसे मिस मत करना। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। Thank you very much.